Question No.16 इस question में दो मास गिवन है, एक M1 मास 2 kg का, एक M2 मास 4 kg का, अब हमें बोलगी ये दोनों मास 2 मेटर की डिस्टेंस के उपर है और अगर हम 3rd मास लेके आए, M3 मास लेके लेते हैं, इस 3rd मास को कहां पुट करें, कि जहां पे इसको पुट करें, वहां पे इसके उपर net gravitational force 0 हो, तो जैसे देखो, अगर इसको मैं यहां पुट करता हूँ, M3 को यहां पे, 2 के left में, तो gravitational force due to 2, इसकी तरफ होगा, 2 की तरफ or due to 4, 4 के तरफ होगा, यह gravitational force होगा, तो net force इस direction में होगा, यानि left के कहीं पे पुट करो, net force इस direction में, net force 0 तो नहीं आएगा, दूसरा, अकर इस 0.1 kg को 4 के left में put करें, sorry, right में put करें, तो क्या होगा, यहां पे रखेंगे, तो 4 केजी को जैसे यह force लेगा इस direction में, और 2 केज को बीच में किसी point पर रखता हूं, मांदो मैं यहां रखता हूं, यह अपना कौन सा M3 है, M3 को मांदो मैं x distance पर रखता हूं, ठीक है, from 2 kg, तो यहां से M3 यहां पर रखते हैं, तो देखो 2 kg की वज़े से force का direction, attractive force है, तो यह direction होगा, और 4 kg की वज़े से इस direction में force लेगा, अब यह दोनों force एक दूसर के opposite direction में है, अब net force 0 कब होगा, जब यह दोनों force equal in magnitude होगा, यह direction तो opposite देही रखा है, तो मांदो यह force due to 1, mass 1 है, और यह force due to mass 2 है, यह दोनों equal होजाएंगे, तब F1 is equal to F2 होजाएगा, तब यहां पर net force क्या होगा, 0 होगा, तो F1 कितना हैगा, G G M1 M3 upon X square, यह कितना हैगा, G M2 M3 upon 2 minus X square, 2 minus क्यों क्यों किया, कि पूरा distance 2 है, और यह M1 और M3 के विचे माने X assume किया है, तो यह कितना होगा, 2 minus X होगा, clear M1 cancel होजाएगा, sorry M3 M3 cancel, G G cancel, यानि M1 X square upon M2 2 minus X X square, value पूर को तो 2 by X square is equal to 4 by 2 minus X square, solve करते हैं, तो 2 minus X का whole square is equal to 2 X square, तो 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 रूट करते हैं, 2 minus X is equal to root 2 X, 2 is equal to आ जाएगा, X 1 plus root 2, इसको solve करेंगा, X की value है कि 0.8, 0.8 meter, clear है, तो यह 2 minus X कितना होजाएगा, 2 minus X होजाएगा, 1.2 meter, clear है, इस point के उपर, इस distance के उपर, net force क्या होगा, 0 होगा, gravitational force, next question अपने को पूछा है, इस system की energy कितनी है, system क्या है, system, तीन मास का system है, M1, M2, और M3 मास, तीनों मास अपने को पता है, 2 kg, 0.1 kg और 4 kg, तो इस system की energy बता दी है, तो इस system को form करने के लिए, जितना work किया है, उतनी energy होगी, जितना हमने इस system को form किया है, form करने में, जितनी work हमने किया है, वो ही energy होगा, stored energy, but negative होगा, कैसा जैसे, मान दो, मैं, जब कोई नहीं था, मैं starting से कर लाता है, मान दो, यहां पे, जब कुछ नहीं था हो रहा है, M1 को हम लेके आए, ठीक है, जब M1 को लेके आए, इन तीनों में से कुछ नहीं था, और M1 को लेके आए, तो M1 को किसी के against force करना पड़ा किया, नहीं, कोई force लगाना पड़ा, नहीं, तो कोई force नहीं लगाना पड़ा, M1 को लाने के लिए, तो work भी नहीं होगा, तो work due to M1, अपने जब first work, क्या होगा, जब हम M1 को लेके आए, तो zero work होगा, यह कोई इसको attract य इसको पूल कर रहा है, तो work, क्या होगा जोगा, पूल भी इस direction में कर रहा है, motion भी इस direction में हो रहा है, हम infinity से लेके आरहे है, M2 को, तो यह इसको पूल भी कर रहा है, और हम भी इधर भी लेके आरहे है, तो work positive होगा, work कितना होगा, G M1 M2 upon R, R की value क्या है, इसकी value बूट कर पॉइंट एट नेक्स्ट जब इसी सिस्टम में M3 को लेके आते हैं यह M3 तब देखो M3 को लेके आ रहे हैं तो M1 की वज़ेसे भी वर्क करना पड़ेगा M2 की वज़ेसे भी वर्क करना पड़े हैं M3 आ रहा है तब M1 भी इसको पूल कर रहा है M2 भी पूल कर रहा है तो दोनों की वज़ेसे वर्क होगा तो M1 क्या होगा G M1 M2 अपॉन यह जो डिस्टेंस है कितने डिस्टेंस है 2 मीटर ओके और प्लस G M2 यह 3 था M2 M3 अपॉन यह डिस्टेंस कितना है 1.2 वैल्यू पूल कर देखो यहाँ पर G की वैल्यू माद में रख देंगे M1 की वैल्यू है 2 इसकी वैल्यू 4 पॉन 2 G 0.1 इंटो 4 अपॉन 1.2 तो ना टोटल वर क्या होगा अपॉन 2 प्लस W2 प्लस W3 एट करतो जी इंटो 2 इंटो 0.1 अपॉन 0.8 प्लस G इंटो 2 इंटो 4 अपॉन 2 प्लस G इंटो 0.1 इंटो 4 अपॉन 1.2 यह अपना टोटल वर क्या होगा इसमें अपन जी की वैल्यू पॉट करके इसको स्वाल करेंगे तो अपना आंसर को चाह 3.1 मेरा उसर रहा 3.1 इंटो 10 की पावर माैनस 10 J तो यह वर्क हमने किया किसी स्टम को फॉन करने के लिए अब इसके अंदर एनरजी कितने स्टोर होगे इतने ही अनरजीन स्टोर होगी यह एनर्जी है इस सिस्टम की, क्योंकि यह एनर्जी हमें सिस्टम को फॉर्म करने में लगी है, तो चैनल सिस्क्राइब कीजिए, फिर जो भी क्वेशन हो, कमने बख्रों में क्वेशन नमर और चप्टर नमर कमेंट कीजिए, तेंक्यू